Hi hello guys, welcome back to my channel Tanvi creative channel में आप सभी का मोस्ट वेलकम है। तो आज फिर एक न्यू वीडियो आपके साथ शेयर करने वाली हूँ और ये लहसुन का क्या करने वाली हूँ तो आपको आगे वीडियो में पता चल ही जाएगा। तो चूहों से लेके बहुत ही अच्छी सी एक मैं दवा दवा बनाने वाली हूँ, यानी दवाई मान लीजिए इनों के लिए एक रामबाण है। चूहे हमें बहुत ज़्यादा तंग करते हैं, हमारे घर में घुस जाते हैं, जैसे कपड़े हो गए, न्यू न्यू कपड़े कुतर देते हैं, वायर कुतर देते हैं और बुक को ख़राब कर देते हैं कुतर कुतर के, तो ऐसा हमें परेशान कर लेते हैं। और कभी-कभी तो ऐसा होता है कि हम तंग आके दवा रख देते हैं, दवा रख देते हैं तो मर जाते हैं, कोने में जाके मरते हैं। तो सबसे बड़ी मुसीबत तो जब होती है जब वो कोने में जाके मरते हैं और हम ढूंढ ढूंढ के परेशान हो जाते हैं और मिलते नहीं हैं और हमारे घर में पूरी जगह बैड स्मेल हो जाती है और हम बहुत ज़्यादा अंदर ही अंदर शर्मिंदगी महसूस करते हैं। अक्सर कभी हमारे घर में कोई आए जाए तो हमें बहुत ज़्यादा शर्मिंदगी महसूस होती है। तो उसके लिए एक ऐसी चीज़ हम बनाने वाले हैं, जैसे गेहूं का आटा ले लेना है, एक मैंने बाउल लिया है और इसमें मैं डाल दे रही हूँ गेहूं का आटा और फिर बाद में मैं डाल दे रही हूँ लाल मिर्ची पाउडर। तो लाल मिर्ची का पाउडर का तो आपको आगे पता चल ही जाएगा कि ऐसा क्या होने वाला है लाल मिर्ची पाउडर से, कि वो उन्हों जान आफत गले में आ जाने वाली है। तो अब मैंने ले लिया है ये लहसुन, चार पांच लहसुन की कलियाँ ले लेनी है और इस तरह से ओखली में डाल के अच्छे से इनको कूट लेना है, क्योंकि मैं इसमें डालने वाली हूँ लहसुन की कलियाँ। लहसुन और जो हमने लाल मिर्ची पाउडर डाली है ना, उसका बहुत ही ज़्यादा जैसे कॉम्बिनेशन, बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन बैठने वाला है और दोनों चीज़ें बहुत ज़्यादा तीखी होती है। आप सभी को पता है मिर्ची है तीखी वाली लेनी है, अच्छी तीखी वाली मिर्ची आपको लेनी है। तो मैंने अच्छी तीखी वाली मिर्ची ली है और लहसुन लिया है। लहसुन है जो इससे और डबल तीखा हो जाएगा। लहसुन में जो गर्माहट होती है ना, जैसे इसकी मिर्ची के साथ लहसुन खाते हैं तो बहुत ज़्यादा पेट में जलन करता है और बेचैनी महसूस होती है, इस तरह से खाएंगे तो। तो हमें क्या करना है, इसमें नमक डाल देना है। चुटकी भर नमक डाला है, नमक ज़रूरी है। नमक है जो हर चीज़ का स्वाद बढ़ा देता है, तो इसका भी स्वाद ही बढ़ा देने वाला है। तो एक चुटकी नमक डाल दिया है और फिर हमने बटर डाल देना है। तो बटर डालेंगे तो और भी सौंधी सौंधी इसमें खुशबू आने वाली है, जो हम बना के रेडी करेंगे तो उसमें क्या होगा, और भी सौंधी सौंधी खुशबू आएगी। और फिर बाद में हम इसमें डाल देंगे बिस्किट, जो सेमे हुए बिस्किट, बेकार सा बिस्किट मैंने डाला है। तो बिस्किट की खुशबू से वे खींचे चले आएंगे, खाने के लिए मजबूर हो जाएंगे। तो बिस्किट हो तो आप ज़रूर डालिएगा इसमें। बिस्किट एक ऐसी चीज़ है वो चूहों को खींचने का काम करेगी, उसकी खुशबू से है ना वो खींचे चले आएंगे और बड़े मज़े से खाएंगे। अब इसमें सब चीज़ें मैंने डाल दी है और फिर बाद में मैं क्या करने वाली हूँ, हल्का सा पानी डाल दे रही हूँ और फिर इसका हम टाइट सा डो लगा के रेडी कर लेंगे।
आपने कभी नोटिस
किया होगा कि जो चूहे होते हैं ना, खाते वक्त कैसे करते हैं, अपने हाथों को आगे ले लेते हैं और इस तरह से बैठ के आराम से वो खाते हैं। तो हाथों को चलाते रहते हैं, नोज़ के पास, आँख के पास, इस तरह से वो चलाते रहते हैं, अपने हाथों से वो ले लेके खाते हैं। तो हाथों को बहुत ज़्यादा आँखों के पास, नोज़ के पास इस तरह से वो चलाते रहते हैं। तो जब इसमें हमने मिर्ची डाली है ना, तो मिर्ची डाली है जो अपने आँखों के और मुंह के, नोज़ के और हाथों में लगेगी ना, हाथों में जैसे पंजों में लगेगी तो वो जलन पैदा करेगी। तीखी वाली हमने इसमें मिर्च यूज की है तो उनकी जलन होने लगेगी हाथ पैरों में, नाकों में और नाक में, आँख में, इस तरह से जलन होने लगेगी तो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाएंगे। वो सोचेंगे यार इसमें तो कुछ न कुछ खतरा ज़रूर है, तो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाएंगे। तो उनको जहाँ खतरा महसूस होता है ना वो बिल्कुल भी टिकते नहीं है। तो इसको खाने के बाद में वो परेशान होंगे तो सोचेंगे यार यहाँ तो कुछ न कुछ खतरा है, और वो तुरंत अपना घर छोड़ के भाग जाने वाले हैं और वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाएंगे। एक बार तो खाने के बाद में तो वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाने वाले हैं। खाते वक्त तो बड़े मज़े से खाएंगे लेकिन बाद में वो बहुत ज़्यादा परेशान होंगे। तो ये देखिए गाइस, मैंने बिल्कुल टाइट सा डो लगा लिया है और ये छोटी-छोटी सी लोइयाँ बना लेनी है। तो इस तरह से छोटी-छोटी सी लोइयाँ बना लेनी है और फिर बाद में हम एक, एक, एक और इसमें ऐसी चीज़ डालने वाले हैं, दोबारा इसमें लिपेटने वाले हैं कि उससे क्या होगा, उसकी जो इसमें खुशबू आएगी ना उससे ज़रूर वो खींचे चले आएंगे और ज़रूर खाएंगे। कभी-कभी हम डाल के रख देते हैं, कभी-कभी वो खाते नहीं है क्योंकि वो बहुत ज़्यादा चालाक होते हैं। वो सोचते हैं कि हमारे हमको मारने के लिए ये डाले हैं, यानी कुछ ऐसा ही सोचते होंगे, तो बहुत ज़्यादा चालाक होते हैं और खाते नहीं हैं जल्दी। तो ऐसे हमें उनको ललचाने के लिए ऐसी चीज़ें डालनी है, उनको खुशबू आए और आराम से खा जाए। तो ये देखिए गाइस, मैंने ये लोइयाँ बना ली है, छोटी-छोटी सी गोलियाँ बना ली है और एक कटोरी और ले ली है मैंने। और इसमें हम क्या डालने वाले हैं, इसमें हम डालने वाले हैं बिस्किट। एक और बिस्किट हम यूज कर लेंगे। तो बिस्किट है उनके फेवरेट होते हैं, जो भी इसमें हमने चीज़ें डाली है ना वो फेवरेट होती है, बस एक मिर्ची और लहसुन के सिवाय। तो ये फेवरेट नहीं होती और सब चीज़ें उनकी बहुत ज़्यादा फेवरेट होती है, वो बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। तो गाइस ये मैंने इस तरह से हाथों से अच्छे से मैंने इस बिस्किट को क्रश कर लिया है और फिर बाद में इसको रख लेंगे थोड़ा सा साइड में। और देखिए गाइस इसमें हल्का सा पानी डालेंगे हम, एक से दो बूंद के लगभग इसमें पानी डालेंगे और इसके लोइयों को इस तरह से आपको अच्छे से कर लेना है। और फिर बाद में जो मैंने कटोरी में क्रश किया है ना, जो बिस्किट क्रश किया है, उसमें हल्का सा पानी डाल देंगे और थोड़ा सा इसको गीला कर लेंगे। गीला करके और फिर बाद में इसमें हम छोटी-छोटी सी गोलियाँ बनाई है ना, वो इसके लिपेट देंगे। इसके लिपेट देंगे तो क्या होगा कि जो और भी अच्छे से स्ट्रॉन्ग सी खुशबू आने लगेगी, अच्छी वाली बिस्किट की अच्छी वाली खुशबू आने लगेगी ना, तो आराम से खींचे चले आएंगे, ज़रूर खाएंगे। आप रखोगे ना तो आपके घर में होंगे ना तो ज़रूर खाएंगे। अक्सर मेरे घर में कभी-कभी चूहे हो जाते हैं, यानी आ जाते हैं भूले पटके से, ऐसे तो होते नहीं है, आ जाते हैं ना, तो मैं इस तरह से करती हूँ ज़रूर। तो गाइस ये जो चूहे होते हैं ना, हमें इतने परेशान करते हैं, हमें बहुत ज़्यादा तंग आ जाते हैं, जैसे मर जाते हैं ओने कोने में तो हम और ज़्यादा परेशान हो जाते हैं, ताकि हमें ऐसी चीज़ बना रहे हैं ये मरेंगे भी नहीं और दोबारा से आपके घर में आएंगे भी नहीं, और इसको खाने के बाद में तो वो दोबारा सोचेंगे भी नहीं घर में आने की। तो ये देखिए गाइस, मैंने है ना जो इसमें बिस्किट अच्छे से लेप दिया, अच्छे से इस पर कोट कर दिया है, तो इसकी बहुत ही अच्छी सी बिस्किट की खुशबू आने वाली हो और बहुत ही खुश हो के वो खाने पे मजबूर हो जाने वाले हैं। तो इस तरह से आपको इस पे बिस्कुटों की कोटिंग लगा देनी है, बिस्किट के लेप कर देना है इसका, और ज़रूर वो खाने वाले हैं। तो ये सभी पे लेप कर दिया है और अब हमें क्या करना है वो मैं आगे बताती हूँ। तो इस तरह से कोट कर देना है। तो सभी पे मैंने कोट कर दिया। करीबन पाँच मैंने छोटी छोटी गोलियाँ बनाई है। अब इन्हों को किस तरह से रखना है, कहाँ कहाँ पे रखना है ताकि आपके चूहे आराम से इन्हों को खा ले। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले तो पेपर लेना है। पेपर जो न्यूज़पेपर होता है ना, वो ले लेना है। तो न्यूज़पेपर पे हम रखेंगे तो क्या होगा, हमें जो जहाँ प्रेस होगी वहाँ होगी ना, तो इस ऐसी जगह रखेंगे तो गंदा नहीं होगा, इसलिए हम पेपर रख के रखेंगे। पेपर पे रख के मैं रख रही हूँ, एक एक गोली को रख दूँगी। तो इनको कहाँ कहाँ पे रखना है वो आपको मैं बताऊँगी। तो ये चूहे हैं ना, जो आप ये रखोगे ना तो बड़े खुश होके खाने वाले हैं, ऐसी जगह हम रखने वाले हैं, क्योंकि ये कहाँ कहाँ ऐसी जगह होती है जहाँ ये अक्सर घूमते रहते हैं और ऐसी जगह रहते हैं ये जैसे हमें नज़र ना आए, छुप छुप के देखते रहते हैं। क्योंकि हम जहाँ रहते हैं ना वहाँ रहते नहीं हैं, जहाँ हम नहीं रहते हैं ना वहाँ वो छुप के रहते हैं। और जब हम किचन से चले जाते हैं ना किचन में, किचन में अक्सर वो ज़रूर आते हैं। जब हम किचन में रहते हैं ना उस टाइम तो नहीं रहते हैं, लेकिन जब हम जैसे रहते नहीं किचन से बाहर चले जाते हैं तो कभी-कभी आपने देखा होगा गैस सिलेंडर के पास ज़रूर घूमते रहते हैं, उसकी नलकी पे ऊपर नीचे स्लैब पे आ जाएंगे, इस तरह से घूमते रहते हैं। तो सबसे पहले तो आपको गैस सिलेंडर के पास में रख देना है और जहाँ हम गैस चलाते हैं ना उसके नीचे ज़रूर रखना है, क्योंकि इसके नीचे भी अक्सर वो बहुत ज़्यादा चुप चुप के आ जाते हैं और इधर चक्कर काटते रहते हैं वो, तो वो खाने के लिए आते हैं, सोचते हैं यहाँ पे खाना ज़रूर मिलेगा। और जो आप इस टाइम रख रहे हो ना तो आपका किचन बिल्कुल साफ़ होना चाहिए, गंदा नहीं रहना चाहिए, कोई ऐसी चीज़ खाने पीने की बाहर नहीं रहनी चाहिए। और इधर मेरे पास चक्की है, चक्की है जो उधर आटा हो गया, गेहूँ हो गया, तो इधर ज़रूर भटकते हैं वो खाने के लिए, तो इधर भी मैं रख दूँगी पास ही में। तो ऐसी जगह रखने हैं जो आप ज़्यादातर उन्हों को देखते हो कहाँ वो ज़्यादा भटकते रहते हैं। और इधर फ्रिज के पीछे मैं रख दूँगी, फ्रिज के जो वायर होते हैं ना उनको खाना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, तो फ्रिज के पीछे रख देना है। फ्रिज के नीचे छुपे रहते हैं और इसकी वायर होती है ना उसके ऊपर घूमते रहते हैं। और इधर है ना सोफे के नीचे रख देंगे, जैसे हम रात में इधर लिविंग रूम में तो रहते नहीं है, बेडरूम में चले जाते हैं, तो रात में वो ज़रूर आएंगे इधर से, तो इधर भी आपको सोफे के नीचे रख देना है। तो इस तरह से मैंने सभी जगह इनको रख दिया है।
तो गाइस आपको चूहा भगाने का तरीका थोड़ा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और ये ट्रिक ज़रूर आजमाइएगा एक बार, क्योंकि ये ट्रिक से क्या होगा कि आपके चूहे मरने वाले भी नहीं हैं, वो घर से बिल्कुल छुमंतर हो जाने वाले हैं, दोबारा तो आपके घर की तरफ देखने वाले नहीं हैं।
आप सभी को मेरा वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा, पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक किए बगैर मत जाइएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। और हाँ, साथ ही साथ बेल आइकन घंटी को दबाना मत भूलिए। कोई कंफ्यूजन हो वीडियो में तो कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं उसका रिप्लाई जरूर देती हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कल ही शाम के पाँच बजे इसी टाइम। तो बाय एंड टेक केयर।